अमेरिका में राष्ट्रपती चुनाव के बाद बुधुबार को अमेरिकी संसत के दोनों सदन सीनेट और हाउस ओफ रिप्रेजंटीटिव काउंटिंग के लिए जुटे इस दोरान राष्ट्रपती डॉनाल ट्रॉम्प के सेंक्डो समर्थ थकसंसत की बिल्डिंग में घुजगए और प्रदर्शन करने लगे प्रदर्शन ने उग्र रूप ले लिया इस दोरान गोली भी चली जिसे एक महिला की मौत हो गई गौर तलब है कि 3 नवंबर को हुए राष्ट्रपती चुनाव में बाइडन को 306 और ट्रॉम्प को 232 वोट मिले थे जिसके बाद से ही ट्रॉम्प वोटिंग के दोरान काउंटिंग में धांदली का आरोप लगा रहे है फिलाल दोनों सदनों से हंगामा करने वालों को बाहर निकाल दिया गया है ट्रॉम्प ने अपने समर्थकों को शांत रहने की अपील की है तो वहीं इलेक्टिट प्रेसिडेंट जो बाइडन ने इसे राज द्रोह करार दिया है